Hello friends, तो the homemade गली में चल रही है पनीर सीरीज़ और अगर paneer की बात हो रही है और पनीर भुर्जी ना बने तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो पनीर सीरीज़ में आज दूसरी रेसिपी होने वाली है पनीर भुर्जी की। तो चलिए फटाफट से इसकी रेसिपी देखते हैं। घर में paneer हो और ज़्यादा कुछ ताम झाम करने का मन ना कर रहा हो तो पनीर भुर्जी सबसे बेस्ट ऑप्शन है। तो सबसे पहले पैन में डालना है देसी घी। देसी घी नहीं यूज़ करना चाहते तो उसकी जगह सरसों का तेल यूज़ करें, पर रिफाइंड ऑयल को अवॉइड करें। पर हाँ, देसी घी डालने से स्वाद में चार चांद लग जाते हैं, इसलिए देसी घी का यूज़ मैं अक्सर ही करती हूँ सब्जियाँ बनाने के लिए। तो 2 से 3 चम्मच देसी घी डालने के बाद डाला था इसमें बटर का एक टुकड़ा और उसके बाद इसमें जीरा डाल दिया था। जैसे ही जीरा चटक जाएगा इसमें ऐड करेंगे प्याज को। यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ के प्याज को काट लिया है और इसे पकाना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। बहुत ज़्यादा प्याज को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस सॉफ्ट होने तक का वेट करना है। और जैसे ही प्याज सॉफ्ट होने लगेंगे इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च अपने तीखे के अकॉर्डिंग, और साथ ही जाएगा बारीक कटा हुआ जिंजर और गार्लिक। चाहे तो इसके जगह जिंजर गार्लिक पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं या फिर कूट कर भी जिंजर गार्लिक को यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और फिर अदरक लहसुन को पकाना है जब तक कि इसका कच्चापन ना निकल जाए। और उसके बाद इसमें कुछ बेसिक से मसाले ऐड करेंगे, बस वही हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, 1 छोटी चम्मच धनिया पाउडर और 1 छोटी चम्मच ही गरम मसाला पाउडर। तीखे के लिए डाल लेंगे देगी मिर्च और कलर के लिए यूज़ कर लेंगे यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च। मसालों को 1 से 2 मिनट के लिए पकाएंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे 2 मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। चाहे तो यहाँ पर टमाटर का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, पर यहाँ पर ज़्यादा ताम झाम की ज़रूरत नहीं है, तो बारीक कटे हुए टमाटर से भी काम चल जाएगा। अब टमाटर को एकदम गलने तक पकाना है। टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए नमक डालते हैं, तो नमक हम ऑलरेडी डाल चुके हैं। और यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी का और बस 3 से 4 मिनट में टमाटर गल जाएंगे, एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। बस बीच बीच में इसे ढक्कन हटाकर चलाते रहें और ऐसे कलछी से मैश करते रहें। और जब टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इसमें ऐड करेंगे paneer. चाहे तो paneer को हाथ से मसल लें या फिर उसे ग्रेट कर लें। तो यहाँ पे यूज़ किया मैंने घर का बना हुआ paneer, ना ही इसे ग्रेट करने की ज़रूरत है और ना ही इसे हाथों से मैश करने की ज़रूरत है। और अब बस सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिलाना है ताकि सारी चीज़ें एकदम अच्छे से मिक्स हो जाएं और फिर मसालों का जो फ्लेवर है वो भी एक सार सा हो जाए। तो बस अच्छे से इसे मिक्स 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 करते जाएंगे। अगर सूखा सूखा या फिर जो ड्राई वाला पनीर भुर्जी होता है वैसा चाहिए तो उसके लिए फिर यहाँ पे हम मार्केट का यूज़ करेंगे paneer. और अगर आपको भी मेरी तरह वो लटपट वाले थोड़े से मसालेदार पनीर भुर्जी पसंद है तो हल्का सा पानी ऐड करेंगे और वापस से इसे बढ़िया से मिला देंगे। इसे अच्छे से मिलाने के बाद 5 मिनट तक इसे पकाएंगे हम ढक करके। और 5 मिनट बाद लिड हटाने के बाद एक बार फिर से देंगे इसे एक बढ़िया सा मिक्स और फिर इसमें ऐड करेंगे फाइनल टचिंग के लिए थोड़ा सा क्रीम और फिर कसूरी मेथी।
तो यहाँ पे लगभग 2 चम्मच डाला है फ्रेश क्रीम का, इसकी जगह मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं जो घर में मलाई निकलती है उसका। और साथ ही इसमें डाल दिया है तवे पे थोड़ा सा रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी, लगभग आधा चम्मच। और बस सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला देंगे और बस एकदम झटपट से बनकर तैयार हो गई है ये मसालेदार सी चटपटी सी पनीर भुर्जी। चटपटी इसलिए क्योंकि प्याज इसमें बहुत अच्छी सी मिठास देगा और टमाटर से एक टैंगीनेस ऐड होगा और मसालेदार तो ये है ही। गर्मा गर्म इसे सर्व करें रोटी, पराठे या नान के साथ, या फिर आप इसे इंजॉय कर सकते हैं ब्रेड या फिर पाव के साथ। चॉइस आपकी है कि आपको इसे कैसे चट करना है। रेसिपी अगर पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और अगर इस पनीर सीरीज़ के लिए आपके पास कोई सजेशन है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और हाँ, यहाँ से जाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और आ ही गए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं पनीर सीरीज़ की अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.